नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 40 साल है, यानी 40 इयर्स है। और इस हाथ को देखें तो ये काफ़ी अच्छा हाथ है, पर वर्तमान समय जो 39 से इनके जीवन में अच्छा खासा लॉस भी गया होगा इनको, अच्छा खासा, क्योंकि इनके फेट लाइन पर भी कट है और बहुत बड़ी राहु रेखा ने इसी पीरियड में काटा है। मैं एक एक करके सारी चीज़ों को मैं बताऊंगा, पर उसके बाद कोई राहु रेखा इनके हाथ में नहीं है। ये भी एक देखने वाली अच्छी चीज़ है। तो ये टेम्परेरी फेस का प्रॉब्लम है। फिर हम देखेंगे धन रेखा पर भी कि एक समय ये पंद्रह करोड़ का टर्नओवर करते थे, तो क्या कारण है कि अब वो टर्नओवर वापस कम हो गया है। तो ये सारी चीज़ों को देखने की कोशिश करेंगे स्टेप बाय स्टेप। पर मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है धन रेखा का और स्पष्ट फोटो होना चाहिए था। वो हो सकता है मैं एनालिसिस के बाद भी इनसे मांग लूँगा, क्योंकि मुझे अभी तक इनकी धन रेखा का जो फोटोग्राफ्स है उस पर कॉन्फिडेंस नहीं आया है। पर फिर भी इनकी जो रुकावट है वो दिख जाएगी, और धन रेखा की अगर मुझे आवश्यकता लगी तो मैं इनको वीडियो में ही बता दूंगा कि ये वापस फोटो भेज दे, तो इनको एक्यूरेट मैं बता दूंगा। होता है हमसे भी, हम भी कभी-कभी उतावल में होते, किसी काम में रहते, तो उतनी एनर्जी हमसे भी कभी-कभी नहीं लगती, क्योंकि दूसरे भी काम हम करते रहते, तो कभी-कभी हमसे भी गलतियां होती है तो वो रेक्टिफाई हो जाती है, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है उसमें, वो बाद में भी हो सकता है। पर जो मेन अभी इनको जो रुकावट चल रही है उसको खास तरह से देखना जरूरी है। जिस व्यक्ति के हाथ में यहाँ पर सीधी रेखा बने या धनुषाकार रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। सेकंड चीज़ देखें तो यहाँ पर स्पेस ज़्यादा है, तो ऐसे लोग भी जीवन में अच्छा खासा प्रोग्रेस करते हैं धन के मामले में। इस पाम को देखें तो ये पूरा स्क्वेरिश पाम है। ऐसे लोग बहुत मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। पर इनमें सबसे बड़ा प्लस पॉइंट या माइनस पॉइंट कहिए तो वो है, अगर दो दिन जिस शहर में रहते हो दो दिन जोर से बरसात आई और ना बिजनेस हुआ, बिजनेस ना हुआ, तो तीसरे दिन इनको टेंस आ जाएगा कि जीवन तो पूरा हो चुका, अब तो कुछ बचा ही नहीं है, इस तरह की फीलिंग आती है। यानी और कम नफ़े में काम करना पसंद नहीं आता इनको। तो ये दो खासियतें चौड़े पाम वालों की होती है। और साथ में थोड़ा सा रेक्टेंगल भी है, तो सेल्स और मार्केटिंग में भी ऐसे लोग कहीं ना कहीं एक्सपर्ट होते हैं। अंगूठे का फर्स्ट फैलेंज देखिए कितना नुकीला है, ऐसे लोग काफ़ी मेहनती होते हैं। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की ज़रूरत है वहाँ चुप रहे। और मांसल है तो अपने हितों की रक्षा करने वाले लोग होते हैं।
उंगलियाँ मोटी है और फैलेंस सपाट है, यानी प्रेस किए हुए कपड़े की तरह जब सपाट होते हैं तो बिजनेस माइंडेड व्यक्ति होता है। और उंगलियाँ मोटी होती है और अंदरूनी मंगल अच्छा होता है तो शरीर की ऊर्जा व्यक्ति में अच्छी पाई जाती है। उंगलियाँ छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। फर्स्ट उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना देती है ये। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है, जीना, जीने का आनंद लेता है, कैसा भी अच्छा समय हो खराब समय हो वो आनंद लेता है जीने का। तो ये भी एक खासियत इनमें पाई जाती है। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, इन सारी चीज़ों में कहीं ना कहीं थोड़ा सा कमज़ोर जरूर होता है व्यक्ति जब इस तरह की उंगली छोटी होती है तो। पर इन लोगों के हाथ के नीचे स्टाफ होते जो ये सारी चीज़ें मैनेज कर लेते तो यहाँ तक सब्जेक्ट नहीं आता, पर पर्सनल लेवल पर ये सारी चीज़ों की कमी पाई जाती है। अब इनके क्लोजअप पर चलते हैं। बुध पर्वत अपने आप में उभार है तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। स्पष्ट वक्ता होता है, कुछ छुपाता नहीं, बिजनेस सेंस होता है, मीठी जुबान होती है, ये सारी चीज़ें व्यक्ति को बुध पर्वत से मिलती है। और एक और खासियत होती है बुध पर्वत वालों की, जो मैं अभी तक किसी वीडियो में नहीं बताया, ये लोग बहुत जल्द में निर्णय लेने वाले होते हैं, जल्दी निर्णय लेते हैं, फास्ट होते हैं। यहाँ पर बहुत सारी लाइनें, एक दो तीन चार, तो ये बिजनेस सेंस दिखाती है और सुंदरता भी देती है। अब इनके सन माउंट पर ये नाड़ी का रेखाओं ज़्यादा वाला पाम है तो बहुत स्पष्टता से तो नहीं दिखी है, पर ये क्लियर कट यहाँ पर शो हो रही है। और ऐसा कई लोगों के साथ होता है, केवल इनके साथ ही नहीं है। काफ़ी अच्छी साइन है इनके हाथ में, वो है यहाँ पर, एक यहाँ पर है, अब इसी को मैं मिटा रहा हूँ, एक यहाँ पर है, दो, एक यहाँ पर छोटी सी है, तीन, और एक चौथी यहाँ पर है।
चार और एक पांचवी यहाँ पर है। ये इतनी सारी फिश साइन है इनके हाथ में और एक आध और होगी, ये यहाँ पर दिख रही है बहुत छोटी सी। तो टोटल छह फिश साइन इनके हाथ में है। तो नेचुरल है, समृद्धि देती है व्यक्ति को, कहीं ना कहीं पैसा जीवन में आता ही है इनके कारण। ठीक है, राहु रेखा अपना काम करती है, कोई फेट लाइन पर प्रॉब्लम हो तो वो अपना काम करती है, और कहीं पर रेखा धन रेखा डिस्टर्ब हो तो वो अपना काम करती है, पर ये साइन है जीवन में पैसा जरूर देती है। तो ये खासियत है इनमें। अब वापस इनके क्लोजअप पर चलते हैं। यहाँ पर विद्या रेखा भी बनी हुई है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति भी करता है और लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। यहाँ पर एक बहुत खुलकर तो नहीं है, पर एक आभास जरूर हो रहा है और इस तरह की भी साइन व्यक्ति को यश दिलाती है। ये एक ही ऐसी साइन है palmistry में जो अगर ओपन भी रहती है तो भी अपना फल देती है। ठीक है, परसेंटेज वाइज कम ज़्यादा फल देती है, पर ये फल देती है, ये यश वाली साइन है। और कई लोग यहाँ पर ही मिस्टेक करते हैं, इसको भी पैसे की साइन गिन लेते हैं। ये पैसा नहीं देती, ये यश देती है। यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन है, तो व्यक्ति एक से अधिक प्रॉपर्टी खरीदता या निर्माण करता है। अब शनि पर्वत देखें तो थोड़ा सा उभार यहाँ पर है, तो ऐसे लोगों को सुबह उठना अच्छा नहीं लगता, आलस्य आता है, यानी बेड से जागने को, यानी वहां से वहां थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, पर एक बार जब बेड से निकल गए तो फिर व्यक्ति एक्टिव रहता है दिन भर। और ये रेखा जुपिटर की ओर जा रही है, तो ये चार बेनिफिट देती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, या ससुराल पैसे वाला, शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और जो भी कार्य करते हैं बड़े स्तर का करते हैं। तो कई लोगों को चारों बेनिफिट होती है, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक बेनिफिट होती है। एक ऐसी भी साइन है इनके हाथ में, कभी ना कभी इनको विदेश से धन प्राप्ति की भी चांसेस है जीवन में। इस तरह की भी रेखा है, या तो इनके संतान जा सकते हैं या इनके द्वारा भी उस तरह का काम जीवन में हो सकता है इनके। कभी ना कभी जीवन में वो मौका जरूर आएगा। जुपिटर माउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक खड़ी रेखा है, ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। अगर आपका खराब समय भी आए तो स्टैंड बाय रहता है व्यक्ति, अपनी जगह से हिलता नहीं।
तो ये एक प्लस पॉइंट है। और हॉरिजॉन्टल लाइनें जो चलती है, ये व्यक्ति को धार्मिक बनाती है, मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस होते हैं उसमें ध्यान जाता है। जरूरी नहीं कि व्यक्ति एस्ट्रोलॉजी या palmistry में इंटरेस्ट जागे, हो सकता है उसका टैरो में जाए ध्यान, हो सकता है उसका वास्तु में जाए ध्यान, कोई ना कोई अंक शास्त्र में जाए, किसी ना किसी के अंदर ध्यान जाता है व्यक्ति का, उसके प्रति जिज्ञासा जागती है। अब नेचुरल है, जो palmistry चैनल देखकर आता है तो हो सकता है उस व्यक्ति का palmistry में इंटरेस्ट जागा और व्यक्ति सेवाभावी भी बनता है इन लाइनों के कारण, और धार्मिकता भी देती है। अंदरूनी मंगल काफी मजबूत है, तो शारीरिक रूप से ये काफी उज्जवल होंगे, काफी उज्जवल। और बाहरी मंगल भी काफी बड़ा है। इस तरह का बाहरी मंगल हो तो ये लोग बहुत ज्यादा हिम्मती होते हैं। मैं कई बार शब्द यूज करता हूं बजी जंपिंग, क्योंकि मुझे उस जंपिंग को देखकर फील होता है कि लोग कैसे कूदते होंगे, इतनी जंप कैसे रस्सी पैरों में बांधकर कैसे हिम्मत करते होंगे, मुझे कभी-कभी ऐसा सोचता हूं मैं। पर इस तरह के मंगल अगर हो तो व्यक्ति, ऐसे लोग दो मिनट में रेडी हो जाए, इतने हिम्मती होते हैं। और जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत थोड़ा सा यहां से कट है, खराब तो नहीं कहूंगा पर कट है, तो कहीं ना कहीं व्यक्ति बातें ज्यादा करता है, बस ये एक पॉइंट रहता है, उसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है। और चंद्र पर्वत मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत अच्छा है या बहुत खराब है, मध्यम टाइप का है। और यहाँ पर फिश साइन वालों को मनी ट्रायंगल न भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पर दो मनी ट्रायंगल इनके हाथ में बन रहा है, एक ये छोटा सा और एक ये बड़ा सा भी बन रहा है, पर ये हल्की लाइनों से ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव जीवन रखता है। पर फिश साइन वालों को मनी ट्रायंगल न भी हो तो कोई भी कोई भी फर्क नहीं पड़ता, धन आता ही है। शुक्र पर्वत पर देखें तो सारी मोटी लाइन है, ये व्यक्ति को लग्जरियस लाइफ देती है और दूसरी खासियत देती है, पैसा कमाने का शौक भी देती है और खर्चने का भी शौक देती है। लग्जरी के पीछे इनकी चाहत अच्छी होती है और इनको मिलती भी है। सेकंड, अच्छे कपड़े पहनते, अच्छी तरह रहते, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रखते, पैसा कमाने का शौक होता है, खर्चने का भी शौक होता है। तो ये सारा पर्वत के कारण मिलता है।
अब इनकी हृदय रेखा पर देखें तो हृदय रेखा पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है और अगर ये यहाँ से निकलती होगी तो मन में गुस्सा भरपूर रहता होगा। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि ये घुमाव लेकर ऐसे ही चल रही है। हाँ, अगर ये लाइन ऐसे होगी और यहाँ से दूसरी लाइन निकलती होगी तो फिर गुस्सा नहीं रहता होगा, पर ये अगर जॉइंट होकर चलती होगी तो हंड्रेड परसेंट जहन में गुस्सा भरा रहता होगा। और जब जुपिटर से अगर टच हो गई लाइन तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है और भरोसे लायक इंसान होता है। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से याद करके देकर आएगा। तो ये सारी खासियतें व्यक्ति को मिलती है। और हृदय रेखा जैसे जैसे उम्र बढ़ती होगी वैसे वैसे ये डार्क होते जा रही है। तो जैसे जैसे जीवन की झंझटें बढ़ती जाएगी, आपाधापी बढ़ती रहेगी। व्यक्तिगत जीवन इतना उत्तम जी नहीं पाता जब डार्क हृदय रेखा होती है तो आपाधापी लगी रहती है जीवन और इसका कोई उपाय भी नहीं। और यहाँ पर देखें तो एक दो लाइनें नीचे की तरफ जा रही है, माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में होती है, और एक दो लाइनें ऊपर भी है। तो व्यक्ति इसको फ्लर्ट लाइन कहते हैं। तो दुखी भी हो तो थोड़ी देर व्यक्ति दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब इनके माइंड लाइन को देखें तो माइंड लाइन थोड़ी सी अंदरूनी मंगल से शुरू हो रही है। तो व्यक्ति प्लानिंग भरपूर बनाता है और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पे रहती है, इंप्लीमेंट नहीं होती। और यहाँ पर देखिए माइंड लाइन यहाँ पर झुकाव होकर नीचे ऐसे आ गई। तो मैंने कई वीडियो में कहा या तो माइंड लाइन ऊपर चले ऐसे या ऐसे, या तो ढलान हो या ढलवा बने, दो में से कहीं पर भी कुछ भी स्थिति होती है उस समय वो पीरियड प्रेशर वाला रहता है जीवन में। अब इस ढलान को देखें तो ये ढलान उम्र ये लगभग थर्टी नाइन के आसपास से ये ढलान चालू हुआ और यहां तक ये ढलान है, यानी उम्र लगभग बयालीस तक ये ढलान इनके जीवन में है। तो यहां तक इनके जीवन में प्रेशर रहेगा और यहां से ये सीधी होकर आगे बढ़ रही है और थोड़ी सी छोटी है तो बुद्धि प्रतिभा में कमी नहीं होती, पर थोड़ा सा दबाव आया तो व्यक्ति को गुस्सा आता है, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं होता। अब इनकी जीवन रेखा को देखें तो पहला कट उम्र 29 में इनको लगा। यहां पर कोई ना कोई रुकावट आई होगी इनके जीवन में, क्योंकि ये काट कर आगे जा रही है।
और ये लगभग तीन साल पहले तक बंधन योग में थे, यानी 29 में से तीन गए, तो लगभग 26 साल तक ये प्रोग्रेस ज़्यादा नहीं कर पाए होंगे। फैमिली बिजनेस में होंगे तो बात अलग है, पर इंडिविजुअल कोई भी इन्वेस्टमेंट व्यक्ति करता है तो ग्रोथ नहीं करता, जॉब करता है तो उसे डिजर्व ग्रोथ नहीं मिलती जो वो चाहता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसके बाद 29 के बाद 33 में एक राहु रेखा ने काटा और एक 39 में बहुत बड़ी राहु रेखा ने काटा है और इसी पीरियड में एक बहुत बड़ी रेखा ने फेट लाइन पर भी कट किया है। तो जब ऐसी स्थिति होती है तो इन्होंने अच्छा खासा आर्थिक नुकसान किया होगा 39 की एज में। और ये राहु रेखा लगभग एक से सवा साल की है, यहाँ तक इनको परेशानी रहेगी। ये एक झटके में हमारे जीवन से पैसा जाता है इस रेखा के कारण, और ये पूरा ट्वेल्थ मंथ तक हमें परेशान करती है। ट्वेल्थ मंथ कहो या फिफ्टीन मंथ कहो, यहाँ तक कि ये रेखा है काफ़ी मोटी है, तो यहाँ तक तो इनको जीवन में ग्रोथ नहीं मिलेगी और आर्थिक नुकसान भी इनको हंड्रेड परसेंट हुआ होगा, थाउजेंड परसेंट हुआ होगा, क्योंकि ये रेखा ने भी काटा और इस रेखा ने भी, और फेट लाइन पर जब काटती है रेखा तो अच्छा खासा आर्थिक नुकसान जाता है। राहु रेखा व्यक्ति को, फिश साइन वालों को इतना परेशान नहीं करती जितनी ये करती है। तो ये एक चीज़ है। और उसके पहले मुझे कहीं ना कहीं ऑफशूट भी नजर आया, तो हो सकता है थर्टी नाइन के पहले कोई ना कोई वस्तु भी खरीदी हो या कोई अच्छी अच्छा काम भी हुआ हो इनके जीवन में लगभग थर्टी सेवन थर्टी एट के आसपास। उसके बाद कोई राहु रेखा नहीं है इनके जीवन में, केवल ये एक ऑफशूट है जिसकी मैंने एज निकालनी रह गई, पर फिर भी निकालने की कोशिश करते हैं। तेरह साल के आसपास, यानी थर्टी नाइन और तेरह बयालीस, फिफ्टी टू के आसपास एक ऑफशूट भी है। तो ये भी कोई ना कोई ग्रोथ जीवन में वहां पर मिलेगा और इसी पीरियड के आसपास कोई ना कोई नियर एंड डियरर की भी डेथ होगी और जीवन रेखा उत्तम तरीके से चलकर यहाँ तक चल रही है और यहाँ पर जॉइंट होकर ये पूरी घुमाव ले रही है। तो ये शुक्र की शक्ति को भी बढ़ा देती है। अब इनकी धन रेखा को पहले इसी फोटोग्राफ में हम देख लेते हैं। ये धन रेखा पूरी नीचे से चल रही है। तो ऐसे लोग जन्म लेते ही खाते पीते परिवार में, खाता पीता परिवार होता है, बेसिक चीज़ों के लिए लड़ाई नहीं करनी पड़ती। और ये अगर जन्म से ही फिश साइन लेकर पैदा हुए होंगे तो इनके जन्म के बाद परिवार काफ़ी संपन्न बनता है।
अब इनके जो क्लोजअप है, जहाँ पर मुझे डाउट है, जो शार्पनेस चाहिए थी वैसी शार्पनेस मैंने वीडियो के पहले भी ये चीज़ कबूल कर चुकी है, चुका हूँ कि हो सकता है कि मैंने उतनी एनर्जी उस समय इन, इनका जब फोटो आ रहा होगा तो हो सकता है मैं नहीं लगा पाया हूँ। मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ये धन रेखा यहाँ से इनके जीवन में डिस्टर्बेंस चालू हुई। ये एज होगी लगभग 33 के आसपास या 32 के आसपास। उसके पहले तो भी थोड़ी कुछ अच्छी थी, मैं एकदम अच्छी तो नहीं मा-, मानूंगा, पर थोड़ी कुछ अच्छी थी। तो यहाँ से हो सकता है 32, 33 से इनका ग्रोथ कम हुआ हो सकता है इस फोटोग्राफ के हिसाब से। फिर 39 के आसपास इस रेखा ने काटा, यहाँ पर आर्थिक नुकसान दे रही है ये रेखा, और यहाँ तक ये रेखा धन रेखा कहीं ना कहीं कम ग्रोथ वाली है, यानी 41 तक इनके जीवन में कम ग्रोथ रह सकता है, प्लस माइनस 1 ईयर। उसके बाद इनका ग्रोथ मिलेगा और यहाँ से फिर वापस ग्रोथ डाउन होगा। ये ग्रोथ रहेगा इनके जीवन में 46, 47 तक, 41 से लेके 46, 47 तक अच्छा ग्रोथ रहेगा। उसके बाद वापस ये डाउन होते हुए दिख रहा है। फिर भी मैं एक बार इनसे धन रेखा का स्पष्ट फोटो वापस मंगाऊंगा, क्योंकि मुझे इस पर कॉन्फिडेंस नहीं है। ये जब कोई भी फोटोग्राफ हम एनलार्ज करते हैं और फटते या फटना लगे तो समझ लो कि कहीं ना कहीं फोटोग्राफ उतना शार्प नहीं आया। तो यहाँ से लेकर फिर इनकी वापस ग्रोथ कम होते हुए दिखा रही, दे रही है। तो ये किंतु परंतु वाली चीज़ है। तो जब स्पष्ट आएगा तो मैं धन रेखा के बारे में स्पष्टता से बता दूंगा। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।